गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम सभी अध्याय ग्यारह, जिसका नाम है परछाई का डर, जो हमारी परछाई बनती है उसका डर, इस कहानी के माध्यम से हम डर के बारे में जा, जानेंगे। स्टूडेंट्स, कभी भी हमें किसी भी चीज़ से डरना नहीं चाहिए, क्योंकि जो डर होता है वो हमारी कायरता, हमारे कायरपन की निशानी होती है। और जो लोग कायर होते हैं, जो डरते हैं, उनसे क्या सब लोग हंसते हैं। और हमें कभी भी किसी चीज़ से डरना नहीं चाहिए, बल्कि हमें अगर किसी भी चीज़ से डर लग रहा है तो उसका अपने दिमाग और बुद्धि साहस के साथ उसका सामना करना चाहिए। आइए जानते हैं इस कहानी को और इस कहानी को पढ़ेंगे, देखेंगे इसमें डर के बारे में क्या है। एक गाय घास चर रही थी, उसकी बेटी सुंदरी भी उस उसके साथ थी। मतलब एक गाय थी और उसकी बेटी जिसका नाम सुंदरी था, वह भी वहाँ पर घास चर रही थी। वह बड़ी चंचल, मतलब थोड़ी सी शरारती नटखट थी, जैसे छोटे बच्चे होते हैं। सुंदरी की पीठ पर एक मक्खी जा बैठी। उसने पूंछ से मक्खी उड़ाई, फिर पीछे मुड़कर देखा, अरे ये मेरे पीछे कौन खड़ा है। उसके ऊपर मक्खी बैठी, जैसे उसने मक्खी उड़ाई तो उसे लगा कि उसके पीछे कोई बैठा है। तो सुंदरी सहम गई, यह देखकर वह एकदम डर गई कि उसे लगा उसके पीछे कोई है। वह दो कदम चली और फिर पीछे मुड़ी। उसने कहा, चलो मैं थोड़ी दूर अब चलती हूँ, हो सकता है मेरे पीछे कोई ना हो। लेकिन अभी भी उसके पीछे काला काला कोई खड़ा था। सुंदरी चलती तो वह भी चलता और सुंदरी रुकती तो पीछे वाला भी रुक जाता। अब क्या था, सुंदरी ने इस चीज़ को रियलाइज़ किया कि कि जैसे जैसे वह चल रही है, जब वह चलती है तो वो जो पीछे इंसान है वो भी चलता है, और जब वह रुक जाती है तो वो भी रुक जाता है। अब तो वह घबरा कर भागने लगी। अब क्या था, उसे बहुत तेज़ से डर लगने लगा और वो घबरा गई और घबराहट में मैं भागने लगी। उसकी माँ उसके पीछे पीछे दौड़ रही थी और उसकी माँ भी कि मेरी बेटी कहाँ दौड़ी जा रही, तो वो उसके पीछे पीछे दौड़ रही थी। कुछ दूर खड़े घोड़े ने उन दोनों को भागते हुए देखा। अब क्या, जब वो दौड़ रही थी तो घोड़े ने उन्हें देखा और उनसे सुंदरी से पूछा, सुंदरी बेटी ऐसे क्यों भाग रही हो? फिर उसने कहा, सुंदरी तुम ऐसे क्यों भाग रही हो? दादा मेरे पीछे कोई पड़ा है। और वह भागती रही। उसने कहा, मेरे पीछे पड़ा मतलब मेरा कोई पीछा कर रहा है और इसी वजह से मैं भाग रही हूँ। वो रुकी नहीं, बस इतना ही कह, भागते भागते कहकर वो आगे के लिए चली गई। रास्ते में बरगद का पेड़ था। अब क्या था, जब मैं पहुंची तो रास्ते में बरगद का पेड़ पड़ा। पेड़ ने भी उससे पूछा, सुंदरी बेटी इतनी घबराई हुई क्यों हो, मेरी छाया में सुस्ता लो। अब जब वो बरगद का पेड़ पड़ा तो उसने पूछा, बेटा तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो, इतना तुम्हें मतलब डर किस चीज़ का है, अब तुम बहुत थकी हुई लग रही हो, तुम इतनी तेज़ से दौड़ के आई हो, आओ मेरी जो छाया है, मेरे जब आपने देखा जो बरगद का पेड़ होता है बहुत बड़ा होता है, उसकी बहुत ज़्यादा घनी टहनियाँ और पत्ते होते हैं जिससे कि बहुत दूर तक छाया रहती है। तो इस छाया के नीचे आ सुस्ता लो, मतलब थोड़ा सा आराम कर लो, उसके बाद कहीं भी जा। सुंदरी बेहद थक चुकी थी। अब सुंदरी को भी क्या लगा कि मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ और गर्मी मतलब धूप बहुत तेज़ थी तो गर्मी भी लग रही थी। वह पेड़ की छाया में खड़ी हो गई। अब जब ऊपर से सूरज की रोशनी है, लेकिन नीचे पत्ते हैं, पत्तों की वजह से क्या छाया है। तो वहीं पर वो बरगद की छाया के नीचे खड़ी हो गई। डरते डरते उसने पीछे देखा। अब उसने अपने पीछे डर डर से, वो डर तो रही थी, उसने डरते हुए अपने पीछे देखा। अब उसके पीछे कोई नहीं था। अब उसने देखा कि अब तो उसके पीछे कोई नहीं है। उसने पेड़ को बताया, बरगद दादा, कोई मेरे पीछे पड़ा था, जितना मैं भागती उतना ही वह भी मेरे पीछे भागता था, शायद कोई भूत हो। तब उसने पूरी बरगद को सारी कहानी सुनाई कि जैसे जैसे मैं भागती थी तो क्या मेरे पीछे कोई भागता था, और जितना मैं जब पीछे रुक जाती तो वो भी रुक जाता, तो मुझे लगा कि जैसे कि पीछे मेरे कोई भूत है। पेड़ हंस पड़ा। उसने समझाया, बेटी वह भूत नहीं, तुम्हारी परछाई थी। फिर पेड़ तो सारे समझ गया। उसने कहा, बेटी तुम्हारे पीछे कोई भूत ऊत नहीं है, तुम्हारी तो परछाई थी। जब तुम धूप में होती हो तो तुम्हारी परछाई बनती है, और जब छाया में तुम अब सुस्ता रही हो तो वह मेरी परछाई ही तो है। उसने कहा, जब भी आप तुम धूप में खड़ी होगे तो तुम्हारी परछाई बनेगी, लेकिन अब मैं तुमसे बहुत बड़ा हूँ, मेरी टहनियाँ बहुत बड़ी, इसलिए अब मेरी छाया के नीचे तुम हो। तब तक सुंदरी की माँ भी पहुँच गई। इतनी बातें हो रही थी कि सुंदरी की माँ भी वहाँ पर पहुँच गई। बेटी के भागने का रहस्य जानकर वह भी हंस पड़े। सुंदरी के मुँह से निकला, धत, मैं भी कितनी बुद्धू बनी। अब सुंदरी को सारी बात समझ में आ गई थी कि जो वो काला काला साया जो भूत समझ रही तो भूत नहीं था, वास्तव में क्या था, सुंदरी की परछाई थी। धन्यवाद।